यो पानी में आग लगाने वालों, क्या हाल चाल है? मैं हूं Sam और आप देख रहे हैं Sam dilli se। ये हमारे कुछ नमूने दोस्त आ रहे हैं, देखो ये हमारे कॉलोनी में ये हाय गाइस बोल रहे हैं, ये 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 सूखा सा एकदम खत्म हो रहा है इसका सीना, देखो ये देखो कैसे वाले।
भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ये लाल वाला बटन।
आ यार तू भाई तू भाई है अपना। और ये अबे तू नहीं बोलेगा, तू भी तो बोल ले
भाई अपने भाई है, चैनल सब्सक्राइब करना और नीचे लाल वाला बटन दबा देना।
तो आज हम Vlog बनाने वाले हैं किसी जगह का नहीं, और चैनल सब्सक्राइब करवा दिया भाई। तो आज हम Vlog बनाने वाले हैं ca का। आज मैं जा रहा हूँ ca से मिलने और किस तरह से टैक्स वगैरह भरना होता है, किस तरह से डॉक्यूमेंटेशन सारी करनी होती है, तो वो करेंगे। क्या बातें हुई, क्या हुई, कैसे आपको सेव रहना है। और अगर आप यूट्यूबर हो तो आपके लिए बहुत मज़ा आने वाला है इस वीडियो में, क्योंकि यार अगर पैसे तुम कमाते हो एडसेंस से तो तुम्हें टैक्स भी भरना पड़ेगा, जाहिर सी बात है। अब टैक्स भरोगे तो बचाना भी तो है। तो आज मैं तुम्हें ca से मिलवाऊंगा, बड़ा मजा आने वाला है, एंजॉय the vlog. तो अभी मैं आपको गलियों में घुमा रहा हूँ भाई, ये हमारी गलियां हैं, ये देखो दोनों तरफ पे टन टन टन, दोनों तरफ घर दिख रहे हैं आपको, बीच में ऊपर कपड़े भी लटके हुए, इनके पास जगह नहीं है सुखाने के लिए। <laughs> चलो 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 चलो, तो मैं ले जा रहा हूँ आपको अपनी गलियों से। एक्चुअली यार हेलमेट भूल गया था ना, तो हेलमेट भूल गया था तो हेलमेट लेने जा रहा हूँ। हेलमेट भूल गया था ना यार, तो यार ले लिया हमने हेलमेट, ये रहा, बिना हेलमेट के नहीं जाना चाहिए भाई, तो हेलमेट ले लिया है। अब चलते हैं फिर अपने ऑफिस मुंडका। हेलमेट ले लिया है, हेलमेट लगा के सफर करना चाहिए भाई, नहीं तो जान का तो जोखिम है ये, उससे ज़्यादा तो टेंशन माइंड का रहता है। <laughs> चलो फिर मिलता हूँ मैं आपसे ऑफिस से, वो भी मुंडका के। फाइनली हम लोग आ गए भाई अपने मुंडका के ऑफिस पर। ये देखो पीछे लोकेशन दिख रहा होगा, ये हमारा पूरा लोकेशन। इसके अंदर मैंने दे रखा रेंट पे, पिछली बार दिखाया तो था यार तुम्हें। तो फाइनली हम लोग आ गए, चलते रूम पे और तुम्हें मिलवाता हूँ मैं ca से। तो भाई लोगों पहली बात तो ये हम रूम पे करने वाले थे ca का इंटरव्यू, लेकिन बट कुछ प्रॉब्लम की वजह से रूम छोड़ दिया। अब आया हूँ उनके ऑफिस में, नागलोई में उनका ऑफिस है, फ्लाईओवर देख रहा हूँ, नागलोई का फ्लाईओवर है ये। तो मैं आपको अब ऑफिस पे लेके चलता हूँ उनके और मिलवाता हूँ और पूछते हैं कुछ क्वेश्चन, फिर देखते हैं क्या क्या होता है। आ जाओ फिर, चलो चलो चलो, बताना मुझे तुम्हें दिख रहा है कि नहीं दिख रहा। दिख रहा है पीछे? यहीं चलते आ जाओ।
ये भाई ऑफिस, ये गेट खोल के देख रहे हो अंदर का लोकेशन, ऊपर देखो लिखा हुआ है कुछ, कुछ नहीं लिखा हुआ, चलो अंदर चलते हैं। तो दोस्तों तो क्या यार आ गए फिर अब हम लोग ca के पास। पहली बात तो ये जो जिन सर से मैं आप लोगों को मिलाने वाला हूँ, जितना भी मेरा टैक्सेशन का काम है और जो भी टैक्स वैक्स और डॉक्यूमेंट्स वगैरह जितने भी होते हैं सब सर ही संभालते हैं। तो आए फिर बनाने और आगे का डिटेल जो है वो सारी बताएंगे। अगर आप लोगों को भी कोई सवाल हो तो कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। अभी तो मैं अपने हिसाब से सवाल पूछूंगा, जितना मेरे को नॉलेज है, जितना मेरे को चाहिए। कोशिश करूंगा आपके ज़्यादातर डाउट्स के आंसर मुझे मिल जाए, बट उसमें से भी कुछ रह जाए तो कमेंट कर देना यार, सर बता देंगे। बाकी मैं इनका कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस वगैरह सब दे दूंगा, तो आप फ्री कभी भी कॉल कर सकते हैं, काम कभी भी करवा सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं फिर।
My name is Pradeep Kumar. Uh, I am working as a uh, C final student और taxation audit my work etcetera.
तो तो सर ये बताइए, जैसे हमारा अकाउंट जितने भी यूट्यूबर हैं, मोस्टली जो है ना यूट्यूबर को अकाउंट डायरेक्ट पेमेंट में आता है, मतलब उसमें अकाउंट में, ठीक है।
हम्म हम्म
अब हमारा बाहर से तो आता नहीं, सारा ऑनलाइन ही आता है। तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ, जैसे मेरे कुछ दोस्त हैं वो ये कहते हैं कि यार कोई बात नहीं, आठ दस बारह लाख रुपए अगर अकाउंट में आ गए हैं तो नहीं भी भरेंगे तो चल जाएगा, तो आपको क्या लगता है?
ये उनका सोचना गलत है कि अगर वो नहीं भरेंगे तो अ, कुछ एक्शन नहीं होगा गवर्नमेंट की तरफ से। बैंक वाले गवर्नमेंट को इन्फॉर्म कर देते हैं कि जितना भी पैसा आया उनके पास, वो गवर्नमेंट उसके ऊपर एक्शन लेती है। तीन लाख तक एग्जेम्प्ट होता है इसमें, अगर तीन लाख से ऊपर आता है तो उस पर सीधा थर्टी परसेंट लगता है अगर इन्फॉर्मेशन नहीं देते।
अच्छा सर इसमें अच्छा मेरे दोस्त ये कह रहे थे, जैसे कि क्या होता है, वो ये कह रहे थे ठीक है यार अगर मान लो मैं टैक्स नहीं भी देता हूँ, ठीक है, अगले साल भाई हाँ लगता है तो फाइन लगाएंगे, तो कितना फाइन लगाएंगे यार, तीन हज़ार चार हज़ार बस, उसके बाद मैं आराम से दे दूंगा टैक्स और तीन चार हज़ार रुपये फाइन दे दूंगा, लेकिन रिलैक्स तो रहूंगा। क्या आपका क्या कहना है इस पर?
<laughs> ये सब <laughs> सोचना गलत है। जब फाइन लगता है गवर्नमेंट का तो वो डबल भी होता है, तीन गुना भी होता है, चार गुना भी होता है।
यानी कि अगर मेरे को दस लाख पे एक लाख का मुझे टैक्स देना था और
एक लाख का टैक्स देना तो वो सीधा पेनल्टी के साथ में चार लाख भी हो सकता है।
अच्छा चार लाख भी हो सकता है, मतलब ये गलत है सोचना है कि मतलब फाइन तीन चार हज़ार रुपये लगेगा, सीधा जबरदस्त लगेगा।
हाँ। हाँ, सीधा फाइन है, पेनल्टी अलग से लगती है और इंटरेस्ट अलग से लगता है दो, और जितना टैक्स बनता है वो तो देना ही देना है।
यानी कि जो हम लोग हम लोग जो थोड़े ज़्यादा सियाने बनने की कोशिश करते ना करें हैं <laughs> मतलब
ना, बिल्कुल ना करें। अगर इतना सोचना है तो गवर्नमेंट क्या करेगी फिर? गवर्नमेंट भी शानी है बहुत।
<laughs> सही कह रहे हो। तो देख लिया भाई, जितने भी अगर मेरे यूट्यूबर है जिनकी पेमेंट आती है भाई आठ दस लाख चार लाख पाँच लाख, तो टैक्स दे देना टाइम पे यार। मेरे भी माइंड में मेरे कुछ फ्रेंड्स थे, उन्होंने मुझे बोला था, बट मैंने कहा भाई नहीं, देखो सबसे पंगा लेंगे भाई, कानून से पंगा नहीं लेंगे सर, सही है ना?
हम्म।
कुछ कहना सर आपको?
जितने भी यूट्यूब की ये इनकम आती है उन सबसे ये कहना रहेगा कि जितने भी उनके कंसल्टेंट हैं उनसे डीपली इसके ऊपर डिस्कस करके अपना प्रॉपर प्लानिंग करें, ताकि अगर टैक्स बन जाए, अगर दस लाख के ऊपर हम माने माने तो दस लाख के ऊपर सीधा तीन परसेंट तीन लाख का तो गवर्नमेंट छूट दे देती है, और सात लाख के ऊपर ट्वेंटी परसेंट मतलब एक लाख चालीस हज़ार रुपये सीधा सीधा टैक्स बनता है।
हम्म हम्म हम्म।
अगर वो एक लाख चालीस हज़ार को कम करके दस हज़ार बीस हज़ार लिया है तो उसमें कितना फ़ायदा होगा। तो इसलिए कंसल्ट करें अपने कंसल्टेंट से प्रॉपरली।
अच्छा, यानी कि सर मैं जैसे अब हमारा अकाउंट में डायरेक्ट आता है, ठीक है, तो हम तो शो तो कुछ करते नहीं भाई, क्या खर्च हो, तो इस हिसाब से तो हमें तीन लाख रुपए टैक्स देना पड़ेगा। लेकिन कुछ ना कुछ ऐसे जुगाड़ हैं जिसका यूज़ करके हम काफ़ी टैक्स सेव कर सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते हो, इसका सेविंग कर सकते हो, प्रॉपर प्लानिंग करके सेविंग कर सकते हो। यूट्यूब से इनकम आई उसके बाद अपना क्या नाम है कंसल्टेंट के साथ बैठो, उनके साथ प्रॉपर बिजनेस के तरीके से इस काम को करो।
हाँ।
ये नहीं कि यूट्यूब पे वीडियो बनाई, वीडियो बनाकर अपना छोड़ दिया, इनकम आ गई, खर्चा करा, बस बात ख़त्म।
अच्छा,
इसे बिजनेस के तरीके से अगर करोगे तो आगे फ्यूचर में बिजनेस में एक तो प्रोफाइल बनती है, आगे यूज़ भी होता है इसका। कल को लोन लेने जाते हो तो उसका अगर प्रोफाइल ना हो प्रॉपर तरीके से तो वो इनकम क्या नाम है लोन नहीं मिलता।
तो आ, कुछ मुझे तरीके बता सकते हैं जो थोड़े नॉर्मल तरीके जिससे कोई दिक्कत ना हो। आ, क्या क्या डॉक्यूमेंट वगैरह करना होगा जिससे हम कुछ टैक्स वगैरह, जैसे कि मेरा कुछ आपने बनवाया था कंपनीज वगैरह का, और क्या क्या कुछ कर सकते?
हम्म
कुछ मुझे पता है सीक्रेट होता है ये नहीं बताना चाहिए, बट कुछ तो बता ही सकते हैं। <laughs>
सीक्रेट कुछ नहीं होता, बिजनेस के तरीके से इसे करोगे तो जैसे जी एस टी ले लो, जी एस टी लेकर इसे बिजनेस में लेके आओ। बिजनेस बिजनेस में यूट्यूब की इनकम पे सीधा अट्ठारह परसेंट सर्विस के तौर पे लगता है। अपने खर्चे दिखाओ, उसके अंदर जो नेट प्रॉफिट है उसके ऊपर टैक्स भरो। अगर सीधा सीधा टैक्स भरोगे तो थर्टी परसेंट जाता है, दस लाख का थर्टी परसेंट होता है तीन लाख रुपए। और आप बिजनेस के तरीके से अगर इसे लेके आओगे, दस लाख में से आठ लाख के खर्चे दिखाओ, दो लाख एग्जेम्प्ट हो जाता है।
ओह my God, देखा भाई, बड़ी इंटरेस्टिंग बात, समझ में आया कुछ? चलो मैं फिर से एक्सप्लेन करके बताता हूँ मैं अपनी देसी भाषा में। देखो भाई, जैसे तुमने कमाए दस लाख रुपए कमा लिए, अब तुम सिंपल से जाओगे तो पता है सरकार को कितना देना पड़ेगा, तीन लाख रुपए। लेकिन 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 अगर तुम इसे एज ए बिजनेस दिखाओगे तो, क्योंकि भाई दस लाख का जो स्लैब है उस पर तीन लाख का टैक्स लगना ही लगना है, थर्टी परसेंट। लेकिन अगर बिजनेस के तरीके से जाओगे तो भाई खर्चे भी होते हैं बिजनेस में, बिजनेस में खर्चे भी होते हैं।
विशाल कॉल कर।
अब खर्चे क्या हो गए, सात लाख आठ लाख, तो आठ लाख तो तुमने खर्चे दिखा दिए, तो दस में से आठ घटा दो, कितने बचे, दो। दो में से क्या दोगे, कुछ नहीं, क्योंकि ढाई लाख का तो वैसे ही सेविंग होती है। समझ में आया कुछ? तो बाकी और भी क्वेश्चन हो तो कमेंट में जरूर बताना। अच्छा चलो सर, ये तो यूट्यूब से रिलेटेड था, और बताइए अगर कोई मेरा व्यूअर है, कोई दूसरा तरीके से भी अगर सेविंग करना चाहे तो सब कुछ सही। अरे एक और चीज़ तो बताई नहीं मैंने तुम्हें, देखो भाई बहुत सारे झमेले होते हैं इसके अंदर, तो सबसे बढ़िया तरीका जिसका डंडा हो, जिसकी भैंस हो, उसी को नचाने दे, खुद ना नचाए। कहने का मतलब टैक्स का काम क्या तुम्हारा है? नहीं ना, है नहीं है ना तुम्हारा। तुम्हारा काम है सिर्फ पैसे कमाना। पैसा कौन बचाएंगे? सर बचाएंगे। समझ में आया कुछ? हाँ सर और बताइए, और और भी जो व्यूवर्स है जो यूट्यूब से हट के हैं उनके लिए भी सारा काम हो सकता है, कोई दिक्कत तो नहीं?
उनके लिए भी कर सकते हैं। जितने भी
कॉर्पोरेट वाले हों, जो सेल परचेज करते हों।
कॉरपोरेट वाले हैं, सेल परचेज करते हैं, वो नॉर्मली अपनी I T R हर साल ज़रूर भरें।
हम्म
I T R भरने से उनकी प्रोफाइल बनती है, प्रॉपर इनकम शो होती है, ठीक है। कल को लोन लेना चाहते हैं या फिर क्या नाम है कोई बिजनेस स्टार्टिंग करते हैं, बिजनेस स्टार्ट करने के लिए चाहिए होता है सबसे पहले पैसा, और पैसे के लिए चाहिए होता है लोन, ठीक है। लोन लेने जाओगे तो उसके लिए चाहिए I T R और बैंक स्टेटमेंट। अगर ये चीज़ें नहीं होंगी तो फिर कहाँ से पैसा आएगा?
अच्छा सर ये बताइए तो, और जैसे टैक्स I T R वगैरह का सारा काम हो गया, और क्या क्या काम करवा देंगे? लोन वगैरह भी जुगाड़ हो जाएगा? <laughs> लोन हो गया,
लोन का हो या आपका टैक्सेशन का हो, I am here.
हाँ। यानी भाई सारे जुगाड़ हेयर, तो तुम कहाँ जा रहे हो? आओ हेयर और काम कराओ। समझ में आया क्या? हाँ यार तुम घड़े छूतरे हो रहे हो। चलो फिर करते हैं फिर एंड। बाकी कोई भी डिटेल्स हो तो सर का मैं फ़ोन नंबर दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एड्रेस भी दे दूंगा। कोई भी डिटेल हो, कोई भी डाउट हो पूछो बेधड़क, क्योंकि मेरा सारा काम यही संभालते हैं। बहुत टाइम से हम लोग साथ में काम कर रहे हैं, तो मुझे तो अभी तक कोई दिक्कत हुई नहीं। बाकी तुम भी एक बार ट्राई करके देख लो। आ गया भाई, तो चले फिर एंडिंग करें क्या? नहीं यार आज नहीं, आज नहीं। चलो बाय, thank you. अच्छा एक चीज़, डाउट कमेंट वगैरह बता देना यार, जो भी डाउट हो पूछ लेना, ठीक है। और बताना ये Vlog तुम्हें कैसा लगा, और फाइनली वही लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, मन करे तो शेयर भी कर देना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट Vlog में, तब तक के लिए बाय बाय। डॉन आजा भूतनी के, how how बोल दे मामा, बोल मामा, बोल अबे मामा बोल मामा।
बोल मामा, मामा बोल, बोल मत मामा,
अच्छा ये आ गया ना नाजिम इस वजह से। चलो कोई नहीं यार, ये मेरा क्या ये भांजा भतीजा है, भांजा ये मेरा।
भांजा
<laughs> थोड़ी रिश्तेदारी कमजोर है ना इसलिए दिमाग से निकल जाता है, ठीक है। ये मेरा भांजा, बोल बेटा मामा, बोल मामा बोल।
बोल तू मामा, मामा बोल।
<laughs> नहीं बोलेगा, डर गया यार, एक्चुअली भाई आया ना इससे डरता बहुत है।